बिस्मिल्ला रख्मानी रहेम असलाम अलेकों वीवर्स तुबा दुरानी की रसोई मैं आपको खुशामदीद केटी हूँ और पहले मैं अल्ला का शुकर अदा करूँगी कि अल्ला ने मुझे इस काबिल समझा के में इतनी मतब मेरा चैनल इतना मशूर हो सके और फिर दाइक कर क्ष़ आज बनाने जा रहे हूं मुझे भीफ चैनल डाल गृट क्ष़ ले एंख बना रहे हूं में जा रहे हूं अ मैं टो यह में ने छीक न्जुली इस तरह के चिकन लिए ठीके और यह ने मेने दाल यह बाया है औरक्ट सर्फन दाली थी मेरे बैस्ट और веч दाले मुंग की दाले band माश टॉक्त को करने के चड़ा कि अधर कि अधरक लसंट एक मीडिय päयास मैंने चार इतने हरी मिलक्त दाले थीं पतातर तीन डाली गडंग कानल पतुकर ताली है तीन नांग लाइन टेरot लहीं किलुस्कित अपशोर कना श्रीच करें में फिर चनल नम्मक현 टाला रिखी प्राप करें dep yêu ह्टां इसमें टेबलस्पून क्यों लिए इस सब्सक्राइब नमक लिया है जिए टाल का भी इसके अंदर में वन टेबल स्पून मैंने ईसके अंदर लाल मीरच लिये पी सीवी और हाफ टेबल स्पून मैंने गराफ ऑचाट मसाला लिया है जिंजर पाउडर लिया और जिंजर पाउडर लिया यह मसाला हम चीकन में डाल के बूनेंगे इसके इलावा में एक अंडा लिया है जो अंडा फेट के मैं आपको बताऊंगे कि कैसे दाल के अंदर दालना है इसके इलावा मैंने दो टिमार्टर लिये यह तिमार्टर में जी मैं चिकन में काटोंगे ऐ भूने ठीके इसके इलावा गार्णिश के लिए हमें हरा धनिया चाये होगा पसूदी मैथी ठीके तो चलिए जब तक हमारी दाल बनती है और हमें साइड पे चिकन को भूनते हैं और फिर आप से रागे रेसेपी शेयर करते हैं सो वीवर्स देख लीजिए मैंने चिकन को इस तरीके से सारा मसारा जो आपका लिया है थोड़ा मैंने टीमाटर नहीं गलाए क्योंकि हम अब इसको दाल में दालेंगे और दाल में भी गलाएंगे और मेरी दाल देख लीजिए दाल इस तरह आप पच्छी हाथी पक गई है तो चलिए हम दाल के अंदर यह सारा दाल दें और इसको पकाने रखतें और आगे फिर आपसे से रेसेपी को शेयर करते हैं सो वीवर्स देख लीजिए मैंने चिकन का जो मसाला बनाया था वह दाला उसके बाद मैंने दाल को पकने के लिए थी छोड़ा था उसके साथ और यह मेरी दाल इस तरह पकी वीवर्स आप याद रिखके अगर आपकी दाल नहीं गलती है तो आप इसके अंदर बैकिंग कि वीवर्स यह देखिए मैंने अंडा फेट के रखा इसके अंदर कुछ नहीं डाला में अंडा यह इस दाल के अंदर दाल रही हैं अब इसके अंदर अंडा दाल दिया है को थोड़ा चुलाओ तेज करेंगे इसको ही लाएंगे इस तरीके से एक की कि थोड़ा पका आएंगे ताके हमारा जो देखें अंडा देख रहे न इस तरह अंडा पक जाए ठीके यह हमारा अंडा पक गया इसके अंदर देखेंगे इसके अंदर दालने जा रहे हैं कर सुरी में और थोड़ा धन्या भी दाल रहे हूं और थोड़ा गार्णिश के वड़ दालूंगी और यह हमारी हो गई यह ताल तैयार इसको हम निकालते हैं अर्थ में विकार दालते हैं और आपको बताते हैं कि हमारी डाल केसी बनी है यह आपको बता दो कि विगाद के लिए मुझे जो दर्का बनाना है उसके लिए तर्की के लिए मुझे जाहिए विगाद के लिए के यह मैंने कलोंजी लिए हाफ पाँच लाड बनाते हैं। तड़का बनाते हैं। तड़का बनाते हैं। चिकन और दाल देख लेजिए मेरी मूर्गी और दाल तयार है चिकन डाल विलकुल रेड़ी है और आप को आप मेरा ये दाल पनाने का तरीका प्रसंद आया होगा और विवस इस तरह से बनाई है यकिन जानी है बहुत अच्छी बनेगी और इसके अंदर जो मैंने मेरी मेरी हमेशा से कोशिश है वीवर्स के आपको मैं साधे से साधा खाना डिफरेंट तरीके से बना कर बता सकूँ ताकि आपको यह और यमी सा दगे और इसमें जो मैंने अंडा डाला है इसको और डिफरेंट सा करता है मैंने एक अंडा डाला है आप चाहिए तो दू भी डाल सकते हैं और इस तरीके से दाल बनाएगा और प्लीज मुझे मेसेज करके जरूर बताइएगा कि मेरी दाल का तरीका और मेरी दाल आपको कैसी लगी बनाने के बाद प्लीज मेरे चैनल को सब्क्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मुझे दुआओं में याद अखिएगा, आला हाफीज